नमस्ते, Kusum ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही अलग तरीके से besan ki barfi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये टेस्टी मिठाई इतनी दानेदार, इतनी रसीली बनी है ना कि आप इसे बार-बार बनाएंगे। देखिए, मैं एक आपको एक तोड़ कर भी दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स। मोहन थाल मिठाई को भी ये एकदम टक्कर दे दी। ये देख रहे हैं आप लोग कितने दानेदार, अंदर से एकदम रसीली बनकर रेडी हुई है। फ्रेंड्स, अगर ये मिठाई की रेसिपी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा हमारी वीडियो को। पसंद आए रेसिपी तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए बनाते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैं बेसन ली हूँ। बेसन अगर मेजरमेंट करें तो यहाँ पर 300 ग्राम यहाँ पर मैं ली हूँ बेसन। आप कोई सा भी बेसन ले सकते हैं, मोटा दानेदार। ये मेरा महीन वाला, मतलब एकदम पतला वाला बेसन है। आप इस कटोरी से भी मेजर कर सकते हैं। जिस तरह से देख रहे हैं कि मैं एक कटोरी बेसन ली हूँ, उसी कटोरी से मैं एक कटोरी यहाँ पर दूध ली हूँ। दूध नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए, बहुत गर्म दूध नहीं लीजिएगा। हाँ, दूध जो है वो बॉयल लीजिएगा, बॉयल करके उसे ठंडे करके लीजिएगा। और इसे अब हम अच्छे से मिक्स करने लगा है। मिक्स इतना करना है फ्रेंड्स कि इसके अंदर का जो लम्स है ना वो ख़त्म हो जाए। मतलब जैसे बेसन को पानी या आप किसी चाय किसी भी चीज़ के साथ इसे घोलोगे ना तो ये गांठें और गोटे-गोटे एकदम बनी हुई रहती है, तो बस उसे ख़त्म कर दीजिए। इतना हमें इसे घोल रेडी करना है। देखिए इसका देखिए घोल कितना अच्छा एकदम स्मूथ सा एकदम बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। इसे अब साइड में रखते हैं। अब यहाँ पर कोई सा भी आप कंटेनर ले लीजिए या मोल्ड ले लीजिए जिसमें आप इसे मिठाई को शेप देना चाहते हैं। आप भी स्क्वायर्स में भी ले सकते हैं या रेक्टेंगल शेप में भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं गोल शेप में ली हूँ और यहाँ पर नीचे में बटर पेपर लगाकर अच्छे से सभी जगह को घी के साथ इसे हमें सभी जगह घी जो है वो लगा दीजिए। अब आप यहाँ पर कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, आलमंड, पिस्ता, जो आपको पसंद है। मैं यहाँ पर आलमंड ली हूँ और यहाँ ली हूँ कुछ खरबूज के बीज। इसे अब रख देते हैं साइड में। अब हम बनाते हैं वन बाय टू कप यहाँ पर लीजिए घी। घी यहाँ पर इस जैसे कि देख रहे हैं ये वाला कटोरी है ना, इससे आप एक कटोरी मेजर करके भी ले सकते हैं। और घी को एकदम गर्म मत कर दीजिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर अभी भी देखिए मेरा गैस जो है ना वो बंद है और उसके बाद जब बेसन को मैं डाल दी हूँ तब गैस के फ्लेम को मैं ऑन की हूँ। यहाँ पर देखिए अब करछी से इसे धीरे धीरे इस तरीके से चलाते जाइए। आपको लग रहा हो कि घी तो बहुत ज़्यादा हो गया, घी नहीं ज़्यादा हुआ है फ्रेंड्स। देखिए इसे आप इस तरीके से मिक्स करते जाइएगा ना तो ये ना घी में एकदम पूरी मिल जाएगी एक साथ ये, और पता भी नहीं चलेगी कि हमने इसमें घी डाला है। लो फ्लेम पर इसे अब इस तरीके से मिलाते जाइए। हमें इतना मिलाना है कि ये ना एक दूसरे से चिपकी ना रहे, एक दूसरे से एकदम हट जाए। देखिए धीरे धीरे जो इसका टेक्सचर है वो देखिए कैसे एकदम गाढ़ा होते जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और गैस का फ्लेम जो है अभी मैं लो रखी हूँ, एकदम लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है फ्रेंड्स, नहीं तो हमारा बेसन जो है ना वो जल जाएगा नीचे से और जो हमारी मिठाई है वो एकदम अच्छी नहीं बनेगी। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिए और मेजरमेंट भी मैं बहुत अच्छे से बताई हूँ, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। देखिए जैसे जैसे इसे ये पकते जा रही है, देखिए इसका जो टेक्सचर है वो गाढ़ा होते जा रहा है, देख सकते हैं आप लोग। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनी है फ्रेंड्स, एक बार ना आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। एकदम बाज़ार की मिठाई लाना आप भूल जाएंगे जो इस तरीके से आप besan ki mithai बनाकर रेडी करेंगे। देखिए एकदम लो फ्लेम पर इसे मैं धीरे धीरे चलाते चलाते देखिए कम से कम मुझे हो गया होगा दस मिनट। उसके बाद इस तरीके से देखिए कैसे दानेदार हो गई है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन बाई थर्ड कप सूजी। आप चाहे तो दो चम्मच के लगभग सूजी डाल सकते हैं या फिर आप यहाँ पर सूजी को स्किप भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। आपको डालने की इच्छा है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। तो उसके बाद अच्छे से सूजी के साथ इसे मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे मैं फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। इससे टेस्ट जो है ना मिठाई में बहुत ही अच्छा आएगा, तो आप लोग ज़रूर डालिएगा, इसे स्किप नहीं करिएगा। उसके बाद बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से एकदम लग रही है ना दानेदार और मिठाई भी बनकर बहुत अच्छी बनेगी। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए, अगर स्किप करिएगा तो फिर आप अच्छे से सीख नहीं पाइएगा। तो चलिए अब उसे कर देते हैं साइड में। उसके बाद यहाँ पर एक कटोरी यहाँ से मैं ली हूँ चीनी और उसी कटोरी से मैं ली हूँ आधा कटोरी पानी। यहाँ पर हमें एक चाशनी बनानी है और एक चाशनी ये नहीं बनानी है कि मतलब एक तार वाली हमें चाशनी या दो तार वाली चाशनी इस तरीके से नहीं बनानी है। बस पानी में ना ये चीनी अच्छे से घुल जानी चाहिए। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नींबू का रस, एक चम्मच आप नींबू का रस डालिएगा ताकि ये जो हमारा चाशनी है ना वो साफ़ हो जाए, सफ़ेद हो जाए। तो चलिए अब ये चाशनी बनकर रेडी है। तो इसमें मैं डाल देती हूँ। गैस का फ्लेम अभी भी मैंने लो ही रखा है, एकदम हाई नहीं किया है फ्रेंड्स, तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिएगा बनाते समय। चाशनी को इसमें मैं डाल दी हूँ। अब अच्छे से इसे बस दो मिनट के लिए हमें इसे मिक्स करना है चाशनी के साथ। ज़्यादा नहीं पकाना है हमें चाशनी के साथ फ्रेंड्स, नहीं तो ये ना एकदम धीरे धीरे आप बनाते चले जाएंगे, चाशनी हार्ड होती चली जाएगी तो मिठाई भी हार्ड हो जाएगी। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो चलिए अब इसे हमें दो मिनट में इसे मिला ली हूँ। गैस के फ्लेम को मैं बंद कर दी हूँ। अब चलिए इसे उस कंटेनर में डाल देते हैं जिस कंटेनर में ड्राई फ्रूट्स को इस तरीके से फैलाई थी। अब बस इसे हमें अब सेट कर लेना है डाल के। चलिए अब इसे अच्छे से कोई सा भी आप स्पैचुला या आप करछी से लेकर इस तरीके से सेट कर लीजिए, प्लेट वगैरह से इस तरीके से। देखिए ऊपर से बस इस तरीके से चिकना कर दीजिए। अब इसे आप नॉर्मल टेम्परेचर पे ही कम से कम एक घंटे के लिए या आधा घंटे के लिए आप छोड़ दीजिए, फिर आसानी से ये ना डिमोल्ड हो जाएगी। देखिए इस तरीके से चारों किनारे इस तरीके से हटा दीजिए। ऐसे तो हम इसमें घी लगाए थे तो ये अपने आप खुद ब खुद ही ये हट जाएगी। बस ऐसे अब इसे एक प्लेट में इस तरीके से पलट लीजिए। देखिए इस तरीके से बहुत ही इजली डिमोल्ड हो जाएगी फ्रेंड, देख सकते हैं आप लोग। और देखिए मिठाई भी हमारी कितनी अच्छी बनकर जो है वो रेडी हो गई है और इसका बटर पेपर देखिए उसी में चिपका हुआ रह गया है। तो चलिए अब इसे हम कर लेते हैं कट। फ्रेंड्स इसे आप कोई सा भी शेप में या काजू कतली के शेप में भी आप इसे देख कट करके बना सकते हैं। हाँ, अगर आपको मोहन थाल भी पसंद है तो आप ना इस, इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। एकदम मोहन थाल जैसी ही एकदम टेस्ट आएगा इसका और बहुत ही अच्छी टेस्ट आएगा। तो देखा आपने, ना ही इसमें मैं मावा डाली हूँ ना ही मिल्क पाउडर डाली हूँ और फिर भी ये मिठाई देखिए कितना अच्छा और एकदम परफेक्ट ये जो हमारी मिठाई है एकदम बनकर रेडी हुई है। बेसन की ये barfi, बेसन की ये मिठाई, इसे मैं कर ली हूँ कट। देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग बनी है ये मिठाई जो हमारी है। इसे मैं एक तोड़ कर भी दिखाती हूँ। देखिए एकदम अंदर में एकदम रस भी एकदम बहुत अच्छी सी भरी हुई है फ्रेंड्स, हार्ड तो बिल्कुल भी नहीं बनी है। मैं एक देखिए आपको क्रश करके भी दिखाती हूँ, इस तरीके से तोड़ कर देखिए कैसे एकदम नरम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली ये मिठाई बनी है। I hope कि हमारी ये मिठाई की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी फ्रेंड्स। पसंद आए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.